Kotak Mahindra bank एक ऐसा बैंक है जिसमें आप Zero balance का सेविंग अकाउंट ऑनलाइन अपने घर से ही ओपन कर सकते हैं एंड इसका full kyc आप अपने घर से ही कर सकते हैं। आपको एक भी बार ब्रांच विजिट नहीं करना है। जैसे आपका अकाउंट ओपन होता है, आपको hand to hand account number, IFSC code, CRN number दे दिया जाता है। सीआरएन नंबर से आप Kotak Mahindra Bank का मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, लॉग इन कर सकते हैं एंड आपको फ्री में vertual debit card दे दिया जाता है, जिससे आप इसका UPI, PhonePe, Google Pay, Paytm chala sakte hain। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको Kotak Mahindra Bank में Zero balance का सेविंग अकाउंट ओपन करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाले हैं। तो चलिए करते हैं इस वीडियो को शुरू। तो गाइज आपको इस वेबसाइट पे चले आना है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से यहां आ सकते हैं। उसके बाद गाइज आपको यहां पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको यहां पे अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है, ईमेल आईडी इंटर करना है, then आपको पिन कोड इंटर करना है। उसके बाद आपको यहाँ ओपन नाउ पे क्लिक करना है। तो गाइज अगर आपका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से शो कर रहा है तो ये प्रॉब्लम कुछ लोगों को फेस करना पड़ता है, क्योंकि अगर आपके पिन कोड एरिया के अंदर Kotak Mahindra Bank का ब्रांच नहीं है तो ये वाला इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो आपको अपने एरिया का कोई दूसरा पिन कोड इंटर करना है जिसमें Kotak Mahindra Bank का ब्रांच होना चाहिए, तभी जाके आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सो उसके लिए आपको दूसरा पिन कोड इंटर करना है एंड नीचे चेक का ऑप्शन दिख रहा है तो चेक पे क्लिक करें। अगर उस एरिया में Kotak Mahindra Bank का ब्रांच होगा तो आपको रीडायरेक्ट इस पेज पे इंटर कर देगा। तो गाइज यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड नंबर इंटर करना है, आपको आधार नंबर इंटर करना है, then उसके बाद यहाँ पे टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे एंड नीचे प्रोसीड टू वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका पैन कार्ड में जो नेम है वो आपका इस प्रकार से शो करेगा। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। Next page verify your Aadhaar with OTP का ऑप्शन आएगा, तो आपका आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। आपका वो वाला मोबाइल नंबर इसी मोबाइल फोन में लगा है, ओटीपी यहाँ ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। Then आपका आधार का डिटेल्स यहाँ पे फेच कर लेगा। आपका यहाँ पे name, date of birth, gender देखने के लिए मिल जाएगा। नीचे आपको ऑप्शन दिख जाएगा सेलेक्ट ऑक्यूपेशन का, तो आपको यहाँ पे अपना ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है। आपको इनकम का सोर्स यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट ईयरली इनकम सेलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लेना है, आप मैरिड है या अनमैरिड है। आपको यहाँ पे फादर्स का नेम इंटर करना है। Then स्क्रीन को थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको मदर्स का नेम इंटर करना है। Then आपको एक बार फिर से कंफर्म करना है और नीचे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। Kotak Mahindra Bank के अंदर अकाउंट ओपन करने में कुछ लोगों को ये भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, this address is not serviceable. तो गाइज यहाँ पे आपका एड्रेस शो कर रहा होगा, तो यहाँ पे दिखाता है कि आपके एड्रेस पे Kotak Mahindra Bank का सर्विस अवेलेबल नहीं है, आपको कोई दूसरा एड्रेस इंटर करना होगा। गाइज आपको यहाँ नीचे ऐड न्यू एड्रेस का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ अपना कोई दूसरा एड्रेस इंटर कर लेना है एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट पेज आपके सामने ऐड नॉमिनी का आ जाएगा। अगर आप नॉमिनी नहीं ऐड करना चाहते अभी आई do it later पे क्लिक करेंगे। अगर आप अभी नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आपको ऐड नॉमिनी नाउ पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे नॉमिनी का नेम इंटर करना है। नॉमिनी आपके क्या लगते हैं उनका रिलेशनशिप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ नीचे इंटर करेंगे। नीचे आपको देखने के लिए मिल जाएगा nominee address same as my communication address. तो गाइज अगर आपका एड्रेस और नॉमिनी का एड्रेस सेम है तो आपको इसको अनेबल कर देना है, नहीं तो आपको नॉमिनी का यहाँ पे एड्रेस इंटर करना होगा। इतना करते ही आपको नीचे प्रोसीड का ऑप्शन दिखेगा, प्रोसीड करेंगे। आपके सामने just a few self declaration का एक फॉर्म आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट ऑल पे क्लिक करना है तो सारा डिक्लेरेशन एक साथ टिक हो जाएगा। उसके बाद प्रोसीड टू एम पिन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने आ जाएगा सेट एम पिन का। तो गाइज आपको यहाँ पे अपना छह डिजिट का एम पिन सेट करना है, जिससे आप Kotak Mahindra Bank के अंदर हर बार लॉगिन कर सकते हैं। सो उसके लिए आपको अपने मन से छह डिजिट का यहाँ कोई सा भी नंबर इंटर करना है। देन आपको फिर से री इंटर एक बार करना है अपना एम पिन। उसके बाद कंफर्म एम पिन पे यहाँ क्लिक कर देना है। तो गाइस देख सकते हैं कॉन्फ़िगर योर कार्ड। तो आपको यहाँ पे vertual debit card दे दिया जाता है। तो आपको इसको ऑनलाइन यूज करने के लिए इस वाले परमिशन को अनेबल कर देना होगा। तो आपको vertual debit card दे दिया गया है। अगर आपको फिजिकल डेबिट कार्ड चाहिए तो उसके लिए यहाँ पे बताया जा रहा है complete your KYC to apply for a physical debit card. तो उसके लिए आपको अपना केवाईसी पूरा कंप्लीट करना होगा। अभी आपका मिनी केवाईसी के साथ vertual debit card दे दिया गया है। नीचे आपको प्रोसीड का ऑप्शन दिख रहा होगा तो प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। तो देख सकते हैं congratulation you are eligible for a credit card against a fixed deposit. Free में क्रेडिट कार्ड दे दिया जाता है। इसमें आपको annual fee, joining fee zero लगता है, किसी भी प्रकार का कोई फी नहीं है। तो गाइज आप अपना क्रेडिट कार्ड अगर लेना चाहते हैं, यूज करना चाहते हैं तो आपको क्लाइम कार्ड पे क्लिक करना है नीचे, नहीं तो आपको स्किप पे क्लिक करना है। तो गाइज देख सकते हैं फाइनली हमारा अकाउंट ओपन हो चुका है। यहाँ पे हमारा सीआरएन नंबर मिल गया, account number, IFSC code, UPI handle यहाँ पे मिल गया है। तो हम इस डिटेल्स को कॉपी कर सकते हैं या फिर आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको अपना vertual debit card का डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे कार्ड नंबर शो कर जाएगा, एक्सपायरी, सीवीवी दिख जाएगा। तो अपना full kyc करने के लिए आपको यहाँ कंप्लीट full kyc पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आपको इंटर कर देगा। गाइज यहाँ पे क्या क्या नीड है आप full kyc करने के लिए, तो आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए, आपको एक पिक्चर का सेल्फी अपलोड करना होगा, आपको एक सिग्नेचर अपलोड करना होगा। केवाईसी करने के लिए प्रोसीड टू वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। आपके सामने एक और टर्म्स एंड कंडीशन आएगा, तो यहाँ पे सेलेक्ट ऑल पे क्लिक करके सबको सेलेक्ट करेंगे। नीचे आई एग्री टू प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको लोकेशन का एक परमिशन मांगा जाएगा, तो आपको नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ अलाउ कर देंगे तो आपके सामने अपलोड डॉक्यूमेंट्स का पेज चला आएगा। पैन कार्ड अपलोड करने के लिए यहाँ टेक ए फोटो पे क्लिक करना है एंड अपना पैन कार्ड का फोटो क्लिक करके अपलोड कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ओरिजिनल पैन कार्ड अपलोड यहाँ पे दिखा रहा है। तो उसी प्रकार से आपको यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर पे तो टेक ए फोटो पे क्लिक करेंगे एंड एक सेल्फी लेके अपलोड कर देंगे। उसी प्रकार से सिग्नेचर अपलोड करेंगे। सिग्नेचर अपलोड करने के लिए आपको एक व्हाइट पेपर पे ब्लू पेन से सिग्नेचर करना है एंड उसका एक फोटो कैप्चर कर लेना है। उसके बाद अपलोड कर देना है। सर्च करने लगेगा तो फिर से आपके सामने क्लिक है to your start video KYC का ऑप्शन आएगा, तो आपको इस पे क्लिक करना है। रीडायरेक्ट आपको इस पेज पे इंटर कर देगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना है। उसके बाद आपके सामने एक बैंक का एजेंट आएगा और आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा and physical debit card apply कर सकते हैं। सो गाइस, इस प्रकार से आप Kotak Mahindra Bank का ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं एंड उसका full kyc कर सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल वाले आइकन को हिट कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बेस्ट ऑफ लक फ्रेंड।